अस्सलाम वालेकुम, मेरे चैनल Spice khana with Nazia में आपका welcome है। आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ Chicken wonton की रेसिपी। इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही मज़ेदार की रेसिपी है। ये बहुत ही यम्मी सी रेसिपी है और बनाना बिल्कुल आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मिक्सी जार में हमें अढ़ाई सौ ग्राम बोनलेस चिकन लेना है, जिसे मैं छोटे पीसेस में कर ली हूँ। वन टीस्पून साल्ट दे रही हूँ, वन टीस्पून जिंजर और गार्लिक का paste, one teaspoon black pepper powder, half teaspoon chilli flakes, one teaspoon vinegar, one teaspoon soya sauce, दो कटे हुए हरी मिर्च, वन टीस्पून घी। आप चाहें तो घी के जगह पर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करके कुछ इस तरह का मिक्सर बनेगा। सारे मसाले चिकन के साथ अच्छे से मिक्स हो गए हैं, तो इसे एक बॉल में निकाल लेते हैं। हमें मैदे का डो बनाना है, तो इसके लिए मैं दो कप यहाँ पर मैदा ली हूँ। हाफ टी स्पून हमें साल्ट ऐड करना है। Two teaspoon refine oil add करना है। हाथों से हमें मिक्स कर लेना है और थोड़े थोड़े पानी देकर इसका एक डो बना लेना है। डो बनकर रेडी हो चुका है। ऊपर से थोड़ा ऑयल लगा देते हैं। इसे सेट होने के लिए आधे घंटा छोड़ देना है। डो बहुत अच्छा सेट हो गया है। इसका एक बॉल बना लेते हैं। थोड़ा ड्राई मैदा देकर बेलन के सहारे इसका एक सीट बना लेते हैं। जिस तरह से हम रोटी बेलते हैं उसी तरह से बेलना है, पर ये बड़े साइज़ में बेलना है, रोटी से बड़े साइज़ में, और इसका एक हमें शेप दे देना है। इससे हमें बहुत सारे राउंड शेप में शीट निकाल लेना है। यहाँ पे मैं शार्प एज का राउंड बर्तन ली हूँ। इसकी मदद से राउंड राउंड शेप में शीट कट कर लेना है। जितना हो सके इसमें हमें कट कर लेना है। एक्सेस शीट को हमें रिमूव कर लेना है।
एक एक करके इनका फिलिंग कर लेना है। चिकन और मसाला जो ग्राइंड की थी उससे अब हमें दे देना है और इसके चारों तरफ हमें पानी लगा देना है और इसे फोल्ड कर देना है और हल्के हाथों से चाप देना है। फिर इसका दोनों कॉर्नर लेकर हमें पानी लगा देना है और इसे फोल्ड कर देना इस तरह से। तो ये हमारा chicken wonton रेडी है बनकर। तो देखिए कितना प्यारा शेप आया है इसका। इस तरह सारे को कर लेना है। तो इसकी शेप कितनी बढ़िया आई है, देखिए कितना प्यारा लग रहा है ये। ये बनाना बिल्कुल इजी है। सारे chicken wonton बनकर कितने प्यारे लग रहे हैं, इनकी शेप कितनी बढ़िया आई है। तो अब इसे फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे तेल गरम हो चुके हैं, तो अब इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो सारे हमें एक एक करके इसमें तेल में दे देने हैं और इसे फ्राई कर लेने हैं। फ्राई हमें मीडियम फ्लेम पे करना है, हाई फ्लेम पे नहीं करना है। इसके अंदर के जो चिकन है सारे वो धीरे धीरे पक जाए, तो जितना हो सके हमें मीडियम या लो फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है। तो देखिए ये फ्राई हो चुका है, कलर भी बहुत बढ़िया सा आया है। तो अब इसे बाहर कर लेते हैं। सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। मैं इसे टमाटर केचप के साथ सर्व कर रही हूँ। ये बहुत ही इजी और मज़ेदार snacks रेसिपी है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा।